Hello friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे ही होंगे। आज हम बात करेंगे RO/ARO exam paper जो कि हुआ है एलेवेंथ ऑफ फेब यानी कि कल। इसमें हम दो तीन टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। पहले तो हम बात करेंगे कि एग्ज़ाम कैसा हुआ। तो देखिए, जो RO/ARO का पेपर होता है प्रीलिम्स का या मेंस का जो भी है, वो UPPCS के प्रीलिम्स से थोड़ा सा एक दो लेवल हाई ही होता है और इस बार तो कुछ ज़्यादा ही हाई था। पेपर वन देखिए मुझे टफ लगा, मॉडरेट टू टफ लगा। और इसमें क्या है कि एवरेज अटैम्प्ट अगर बच्चे ने किए होंगे किसी ने तो सौ से एक सौ दस किए होंगे। पेपर टू हमेशा की तरह हिंदी का ईजी था, तो उसमें क्या है अगर आप साठ में से पचपन पचास प्लस भी कर लेते हैं तो अच्छा स्कोर है। राइट आफ्टर अगर आपके नेगेटिव मार्किंग के बाद एक सौ पंद्रह प्लस भी बन रहे हैं ना तो बहुत सेफ स्कोर था वैसे इस एग्ज़ाम के लिए। और देखिए RO/ARO में ना कट ऑफ एक सौ पंद्रह एक सौ बीस जाता ही जाता है। क्यों? क्योंकि पेपर टू में बच्चे स्कोर बहुत अच्छा कर लेते हैं। बट अब मान लो अगर पेपर टू में पचास कर लिया या पचपन कर लिया और पेपर वन में कितना भी टफ पेपर आएगा पैंसठ तो स्कोर कर ही लेते हैं जो पढ़ने वाला बच्चा होगा वो, या मतलब जिसका थोड़ा सा लक अच्छा होगा वो, तो कट ऑफ इसका एक सौ पंद्रह एक सौ बीस के अराउंड ही जाता है। तो इतना स्कोर तो अच्छा था, ठीक है। बट इशू ये हुआ है कि एग्ज़ाम पेपर लीक की न्यूज़ आ रही है बहुत से सेंटर्स से और ये बहुत ही दुखद घटना है ये, क्योंकि ऐसा ही सेम हो रखा है 2016 में। बहुत सारे प्रूफ हैं इस बार, 2016 में तो इतने प्रूफ भी नहीं थे। आप क्या कर सकते हैं, देखिए आपको ना शांत मत बैठिए, मेल करिए ज़्यादा से ज़्यादा। क्यों? क्योंकि कुछ होगा या नहीं होगा, देखिए दो चांसेस हो सकते हैं। इलेक्शन ईयर है या तो एग्ज़ाम हो सकता है रद्द, और अगर इलेक्शन ईयर है देखिए तो ये भी हो सकता है कि ना हो, क्योंकि उन्हें जल्द से जल्द जो भी है फॉर्मेलिटीज़ ये वैकेंसी फिलअप की वो कंप्लीट करनी है। तो हमें क्यों करनी है मेल, हमें क्यों आवाज़ उठानी है? क्योंकि नेक्स्ट जो है पेपर है एक सवा महीने के बाद यूपी प्रीलिम्स का, तो देखिए उसमें भी ये रिपीट हो सकता है, ठीक है। तो वो चांसेस नहीं लेना है और अपने आप को डीमोटिवेट बिल्कुल नहीं होने देना है, क्योंकि एक महीने बाद ही एग्ज़ाम है यूपीपीसीएस का और जिसने भी पढ़ाई की होगी RO/ARO के लिए उसकी मोस्ट ऑफ चीज़ें तो कवर हो ही गई होंगी, ठीक है। करंट अफेयर हो गया, यूपी हो गया, स्टैटिक हो गया, तो आपको रिवीजन करना है, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करना है। और हाँ, बिल्कुल ये मत सोचना कि जिस तरीके से इसमें क्वेश्चन आए हैं RO/ARO में करंट अफेयर के, उसमें भी ऐसे आए भाई, उसमें ऐसी बहुत सी चीज़ें थी इसमें RO/ARO में जो नहीं पूछी गई। चांसेस हैं कि उसमें पूछने से नोबेल प्राइजेस नहीं पूछा गया आपका, और बहुत से अवार्ड्स नहीं पूछे गए, बहुत सबमिट्स नहीं पूछे गए सही से, ठीक है। तो पढ़ते रहिए और मोटिवेशन हाई रखिए। और देखिए यूपीपीसीएस प्रीलिम्स की प्रिपेयर रहे, वो पेपर भी ऐसा हो सकता है, देयर आर चांसेस, ठीक है। मैराथन वीडियोस के चक्कर में बिल्कुल ना रहें, जो वन लाइनर होते हैं इन सब क्या बुक से पढ़ें। और अगर आप यूट्यूब चैनल से पढ़ भी रहे हैं तो उनसे पढ़ें जिसने एन सी ई आर टी से डायरेक्ट चीज़ें उठाई हो, फालतू की चीज़ों के चक्कर में ना पढ़ें। जैसे कि अगर आप हमारी वीडियो देखेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री की सीरीज़ पड़ी हुई है हमारे चैनल पे, आप उसमें से देखेंगे, उसमें एक वीडियो है डिक्लाइन ऑफ मुगल अंपायर, उसमें से डायरेक्ट दो क्वेश्चन आ गए हैं, जो फारूक सियार वगैरह को जो आए थे ना क्वेश्चन, मतलब बहुत इजी क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन आए हैं एक दस मिनट की वीडियो से। तो इससे और वो सारे मैंने कहाँ से नोट्स बनाए हैं, अपने नोट्स हैं एन सी ई आर टी से और मॉडर्न हिस्ट्री की जो स्पेक्ट्रम है वहाँ से, और कुछ भी फालतू का नहीं है उसमें। तो करंट अफेयर यूपी जो है उसमें क्या चाहिए, इस बार क्या हो गया है कि थोड़ी क्लैरिटी चाहिए, ये नहीं वन लाइनर आप रट के चले गए, ठीक है। और हमारा चैनल ज्वाइन करिए अगर आपको UPPCS और यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको और ज़्यादा अपडेट चाहिए, आपको रिग्रेट नहीं होगा हमारे चैनल ज्वाइन करने का। और हाँ, अपना बिल्कुल डिमोटिवेट नहीं होना है कि ये पेपर लीक हो गया अब क्या होगा, यूपीपीसीएस में भी खास ऐसा ही ना हो जाए, ठीक है। क्योंकि अब क्या होगा, अब ये लोग थोड़ा सा मोस्ट अवेयर हो जाएंगे तो हो सकता है यूपीपीसीएस में ऐसा बिल्कुल ना हो। और हाँ, इस वाले पेपर में भी आवाज़ उठानी है, क्योंकि ये हम जैसे बच्चे जो बहुत मेहनत कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, अगर ये पेपर लीक हुआ है तो ये हम लोग के लिए नाइंसाफ़ी है। और अगर तो फिर अगर कट ऑफ हाई चला गया तब भी हम लोग के साथ नाइंसाफ़ी है, ठीक है। पढ़ते रहिए, all the best, take care.